Hello friends, welcome to the channel. आईए आज बात करते हैं टेक सेग्मेंट में, नहीं सोरी, आटो सेग्मेंट में, क्या है निया? अट्व सेग्मन में निया आ रहा है हुंड़ाई क्रेटा को लेके तो हुंड़ाई क्रेटा ने एक बेंचमार्क एक माइल स्टोन क्रेट कर दिया है 45-75 लाग की सेव्स का तो इसलिए अब इसने सोचा बिग तो रही है बिगनी तो फिर भी है तो अब उसने इस होचा क्या करें राइवल्स आ रहे हैं राइवल्स इतने इतने ओप्शन्स लेकिया रहे हैं तो मैं क्या करूँ तो इन्होंने क्या किया एए एक एक फेसलिफ निका्त कह सकते इसमें एक आड़िये एक वेरियंट एड़ कर दिया जिसको कहते हैं nieuwe sports edition launched तो इसमें आईए देखते हैं क्या क्या इन्होंने किया है तो इन्होंने 20 अपग्रेड किये हैं जो ये आपको थोड़ा सा आई थिंग प्राइज भी 50 से 60 हजार रुपे उपर जाएगी जो नॉर्मल असक्स वेरियंट है तो चलिए आज बात करते हैं क्रेटा स्पोर्ट्स अडिशन आईए शुरू करते हैं तो इसमें हमें 20 अपग्रेड देखने को मिलेंगे, कॉस्मेटिक चेंजिस देखने को मिलेंगे, न्यू फीचर्स मिलेंगे, एक्स्टिरियर की बात की जाए तो 22 फंशनल प्रोजेक्टर, हैड्लैम मिलेंगे, अपडेटिटिट फ्रंट क्रोम ग्रिल मिलेगी, विद बलैक दार्केट मिलेंगे सपोर्ट And Rear Auskick बलैक कलड ओर वीए मिलेंगे और सिलफर रूफरेल मिलेगी और रियर स्पाइलर भी मिलेगा जब इंटिएर की बात करते हैं तो पूरी की पूरी सपोर्टी बलैक थींप से उर बलैक ते उर यजह कुएगी ए तो steering जो wheel होगा वो silver होगा front AC फ्रंट थोड़े सी silver के होंगे तो इस चक्कर में silver finish थोड़ी थोड़ी जगा दी हुए है steering wing जो leather में wrapped होगा और white stitching में आएगा जैसे की silver में होता है तो next आ रहा है, next इसमें क्या मिलेगा, next time मिलेगा जो engine है इंजन वो सेम ही रहेगा लेकिन BS4 रहेगा इसको हुंड़ाई ने यहां पर बहुत बड़ा कर दिया मजबूर लोगों को सोचने के लिए इसको BS6 दे देना चाहिए था इंजन में यह मिलेगा दोनों पेट्रोल और डीजल में 1.6 और 1.6 डीजल और यह manual transmission के साथ आएगा sports edition यह किसी भी automatic में नहीं मिलेगा आपको डीजल variant की जो कीमत है वो 14.3 लाग एक शोरूम है पेट्रोल की 12.78 लाग शोरूम है यह X प्राइज है लेकिन आप थोड़ा सा जाके पता कर सकते हैं तो यह X शोरूम प्राइज ही हम बताते हैं यह वैरी कर सकता है अपने अपने शोरूम तो customer जो है वो दो color में इसको कर सकता है चूज एक तो phantom black एक polar white और with phantom black यह बस ऐसा ही है तो जो color option है वो आपको as a standard मिल जाएगा क्रेटा जो भी है तो white color ज्यादा भीकता है इसका क्रेटा का मैंने इतनी भी क्रेटा देखी हैं वाइट में ही देखी है 55% मैंने देखी हैं वाइट में देखी हैं तो जो key features हैं इसमें क्या क्या मिलेगा सबसे पहला electric sunroof wireless charging adjustable driver seat and automatic climate यह सब में होता है 7.0 inch touchscreen यह पहले भी था carplay android auto sport करेगा security feature में dual air पराना है ABS वीड़ी पराना है parking assist थोड़ा सा नहीं है cruise control यह थोड़ा सा नहीं है seatbelt reminder यह नहीं है speed alert यह नहीं है lane change indicator यह पराना है front fog lamp यह भी पराना है area defog यह भी पराना है and immobilizer यह सारा जो pack है यह थोड़ा सा पराना है बीच में थोड़ा सा you know technology wise upgrade कर दिया तो इस वज़े से थोड़ा सा नहीं है थोड़ा थोड़ा जो मैंने बोला है तो next area इसमें तो इसमें देखने को आपको सिर्फ एक ही मिलेगा जो sx variant पर बेस्ट होगा cosmetic changes होंगे features होंगे आपको बता दिये हैं मैंने पहली कहा था चुरंजा से प्राइज उपर जाएगी ही जाएगी normal sx variant से engine performance safety feature में कोई बदलाब नहीं किये है creator है जो best selling SUV में आप कह सकते हो compact SUV में अब बीट करने जा रही है Hyundai venue को तो Hyundai ने सोचा कि आप राइवल्स यो MG हेक्टर है और upcoming Kia Seltos है अगर मैंने उसको नहीं कुछ changes किये तो नहीं भी कहएगी घाड़ी तो सबसे जादा लोग जाएंगे MG हेक्टर पेट्रोल वेरियंट आटोमेटिक में ले लो तो बैटर है Kia Seltos अभी थोड़े दिन में हम देखेंगे तो फिर आपको बता देंगे Kia Seltos भी डीजल इंजन में जादा value for money बता रही है लेकिन जब तक आ नहीं जाती तब तक हम नहीं कुछ कहेंगे लेकिन MG हेक्टर का तो पता ही है पेट्रोल आटोमेटिक अगर लेना है तो ले लो डीजल मत लो that's it आज के लिए इतना ही मिलते हैं next video में till then bye bye